तो हाई दोस्तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ आप अपने चैनल पर जीमेल आईडी या इमेल आईडी से आप कम्यूटी टैप कैसे पोस्ट कर सकते हो अगर आप अभी अभी चैनल क्रियेट करके रखे हो लेकिन आपके चैनल पर एक भी सस्क्राइबर नहीं है तब भी आप अपने चैनल पर जीमेल आईडी या इमेल आईडी से आप अपने चैनल पर कम्यूटी टैप पोस्ट कर सकते हो पहले ये सब कुछ नहीं था लेकिन अभी के समय में सब कुछ बदल गया है आप जीरो सस्क्राइबर पर भी आप अपने चैनल पर कम्यूटी टैप पोस् कर सकते हो चलिए Esse इस वीडियो को सब्सक्राइब आपको पर अपको क्लिक कर लेना है जैसी आप क्लिक करोगी क्लिक करने के बाद आपके सामने इस प्रकार के इंटरफेस आपको दिखाई देगा उसके बाद आपको साइड में एक एरो दिखाई दे रहा है उस पर आपको क्लिक कर लेना है जैसे आपको क्लिक करोगी क्लिक करने के बाद आपके मुबाइल में जितना भी जी एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नौ जितना भी आप बना कर रखे हो अपने मुबाइल पर Gmail ID ये सब आपको दिखाई देगा तो आपको अपने चैनल की Gmail ID को सलेक्ट कर लेना है तो मैं अपने Gmail ID को सलेक्ट कर देता हूँ अपने चैनल का तो जैसे कि मैं यहां से कोई भी एक Gmail ID सलेक्ट कर देता हूँ ये वाला जो आपको दिखाई दे रहा है अनियल ब्लॉक तो मैं इस वाले पर किलिक कर लेता हूँ आपको भी अपने चैनल पर किलिक कर लेना है जैसे आप क्लिक करोगे क्लिक करने के बाद आपके सामने इस प्रकार के इंटरफेस आपको दिखाई देगा उसके बाद आपके चैनल का जो लोगो है ये आपको दिखाई देगा सैड में उपर तरफ आपको सैड में आपके चैनल का लोगो दिखाई देगा और नीचे में आ आपको क्लिक करने के बाद और आपको डिखाई करते समय अगर आप कुछ लिखना चाहते हो तो आप लिख भी सकते हो जैसे की उपर में एक option दिया हुआ है आप यहां से लिख सकते हूँ नीचे तरफ typing करके और नीचे just एक image का option दिया हुआ है इस पर आप जैसे ही आप click करोगे तो आपके जो phone में जितना भी image है फोटू है आप खिच कर रखे हो यह आपके सामने आ जाएगा तो मैं इस पर click कर लेता हूँ click करके आपको दिखाता हूँ जैसे कि अभी आप देख सकते हो मैं इस पर click कर लिया हूँ click करने के बाद आपके mobile में जितना भी image photo वेगरे सब कुछ है यह आप देख सकते हो इस परकार का इंटरफेस आपको दिखाई देगा तो जैसे कि मैं एक photo select कर लेता हूँ कोई भी आप कोई भी select कर सकते हो तो मैं इस वाले photo को select कर लेता हूँ तो pencil के icon है आपको दिखाई दे रहा है इस पर आपको click कर लेना है तो वहां से आप जाकर थोड़ा से आगे पीछे कर सकते हो edit कर सकते हो जैसे के भी आप देख सकते हो crop वेगरे नहीं होगा आगे पीछे बस आप खसका सकते हो साइड वेगेरा कर सकते हो उसके बाद उपर में सेव का एक बटन है इस पर आपको क्लिक कर लेना है तो मैं इस पर क्लिक कर लेता हूँ जैसे आप क्लिक करोगे क्लिक करने के बाद आपको अपने चैनल के लोगों पर आपको क्लिक कर लेना है तो मैं अपने चैनल के लोगों पर क्लिक कर लेता हूँ जैसे आप क्लिक कर लेता हूँ उसके बाद आपको यूर चैनल पर क्लिक कर लेना है आपको दिखाई दे रहा है उस पर आपको क्लिक करने के बाद आप देख सकते हो यहां से community tap में आकर जैसे कि मैं इसको site कर देता हूँ उसके बाद मैं आपको देखाता हूँ और वीडियो आपको अच्छे लगे तो subscribe करना इस वाले channel पर मैं blogging वीडियो करता हूँ जैसे कि अभी आपको दिखाई दे रहा है और community tap पर जैसे ही आप आओगे तो आने के बाद आप देख सकते हूँ community tap डिला गया है Gmail ID से